दोस्तो कुछ समय पहले मैंने Zerodaw के अपर एक वीडियो बनाई थी Dragon Drop Trading आप Zerodaw के platform के ऊपर कैसे कर सकते हैं आज की वीडियो में Fires में आप Dragon Drop Trading कैसे कर सकते हैं वो भी Advanced Level के साथ वो दोस्तो समझाने वाले हैं तो आज की वीडियो में दोस्तों ये देखने वाले हैं, जो लोग Dragon Drop Trading जानते हैं कि Fires में कैसे होती हैं, वो इस वीडियो को ना देखें, अपना समय बरबाद ना करें, जो नहीं जानते हैं और जानना चाहते हैं, वो ही इस वीडियो को देखें, तो चलिए चलते हैं computer screen पर अच्छे से इसको समझते हैं, बहुत बहुत स्वागत हैं आप सभी का ट्रेडिंग चानले की YouTube चैनल में, मेरा नाम है अनमोल मितल, ये आप जो प्लैटफोर्म देख रहे हैं, ये है Fires Web का प्लैटफोर्म, जिस तरीके से हम जेरोदा के अंदर, जेरोदा काइट को लगात हैं, और वहाँ पर कुछ इस तरीके का प्लैटफोर्म हमें दिखाई देता है, बहुत खूपसूरत प्लैटफोर्म है, और इसी के ओपर ही सारा काम हो जाता है, प्लस इस प्लैटफोर्म के खास बात और है, अगर आप इस प्लैटफोर्म को देखेंगे, तो ये ट्रेडिं वीव पे आप डिरेक्ट जाकर के चार्टिंग करते हैं मतलब कोई भी टेक्निकल एनलिसिस करते हैं और थोड़ी सी एडवांस लेवल की पांस से ज़्यादा इंडिकेटर्स आपको लगाना या कुछ ऐसा करना है तो वो ट्रेडिंग वीव आप से लग चार्ज करेगा वे ए तो free of cost हम इसको यूज कर सकते हैं कोई पैसा नहीं लगना उसमें हम 1200 पदानी 1500 पर मंत का देना पड़ेगा अगर advanced लेवल पे यूज करना पड़ेगा तो ये एक benefit हमें fires already provide कराता है कि आप trading view के जो features हैं वो free में enjoy कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं drag and drop trading की क्या होती है देखे हैं यह देखे यह black वाली लाइन देखे जैसे मैं drag कर रहा हूं यह देखे तो जहां भी आपको trade लेना है आप इस तरीके से drag and drop कर पाएंगे और बहुत अच्छे से कर पाएंगे एक advanced feature भी है इसके अंदर वो भी आपको समझाओंगा miss मत करेगा सिर्फ इतना ही नहीं है एक स्टोक उठा लेते हैं उस पर live एक बार trade करके मैं आपको दिखाता हूं तो हम उठा लेते PNB अच्छा वोल्यूम रहता है PNB के उपर यह दोस्त हमने PNB का स्टोक यह पर्टिकुलर यह स्टोक हमने लगा लिया है टाइम फ्रेम आप यहां से चेंज कर सकते हैं जो भी आ कोचेबल कर देते हैं ताकि अच्छे से दोस्तों आपको विजीबल हो सके तो यह दोस्तों आपको दिख रहा है PNB का चार्ट ठीक है तो नॉर्माली अगर मुझे पेन भी खरिदना है मार्किट पर ही तो मैं इसको मार्किट पर एक और लगा लेता हूं इसका तो यहां द जाओंगो तो ज़्यादा समय लग जाएगा तो यहां हम प्लस की निशान पर देखें यहां क्लिक करेंगे यह प्लस का निशान है create new order पर क्लिक करेंगे तो इस तरह के एक order window खुल जाती है तो जितनी quantity आप लगाना चाहते है तो लगा लेजिए example के लिए मैंने एक quantity यहां लगा लिया है और यहां हम इसको buy करना चाहते है तो यहां से देखें मैंने buy पे क्लिक कर लिया है buy at market price यह लिखा हुआ है तो same हम market price पर इसको buy कर लेंगे आप यह देखिए buy हो गया है जहाँ पर buy हुआ है यहाँ पर देखें एक line आपको दिखाई दे रही है blue color की यह देखिए कितनी quantity buy हुआ है वो भी आपको यहीं दिखाई दे रहा है कितना profit loss चल रहा है वो भी आप यहीं पर देख सकते हैं तो कितना advanced feature है कि profit loss भी आप यहां देख पा रहे हैं, quantity भी आप यहीं देख पा रहे हैं, plus यह जो cross वाला निशान है, जैसे मैं इसको click करूँगा आप अपनी position से exit कर सकते हैं, तो कितना जबरदस drag and drop है, अब एक काम करते हैं कि हमने इसको यहां buy तो कर लिया, आप हमें stop loss भी पर click करिए, यह आपको बोल रहा है, sell Punjab National Bank, stop 1, 55 रुपर साथ पैसे, जी हां, हमें इसके उपर click करना है, और sell 1 quantity भी click करना है, that's it, अब यह देखिए, automatic आपको एक line नज़र आ रही है, यहां से लेकर यहां तक, और आपको यह बता रहा है, कि यहां पर stop loss लग गया है, अब इसका benefit यह है, कि इस line को आप उपर नीचे भी कर सकते है, अभी देखिए, इसको मैं उठा करके, अगर मैं यहां लगाना चाहूंगा, तो यह काएगा, modify करना है आपको, जी हां, modify कर दिया, अभी यह उपर किसक गया, मैं अगर इसको खीच करके, नीचे अगर लगाना चाह सकते हैं, सेम चीज़ आप options के contract में कर सकते हैं, कोई भी contract, holy g options का, जिस पर आप trade करना चाहते हैं, कोई भी call का chart, put का chart, उसे चीज़ आप उसके उपर कर सकते हैं, कोई problem नहीं है, आप चाहें, अब यहां पर target भी लगा सकते हैं, माल लेते हैं, मैं उपर target लगाना चाहता तो क्या से लगाँगा, तो यहां देखिए, अब मैं माल लेता हूँ कि 56.35 पैसे पे target लगाना चाहता हूँ, for example, यह कोई मैं trading नहीं सिखा रहा, कुछ नहीं कर रहा, simply मैं drag and drop features आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि मैं इसको यहां पर sale पे लग हो जाएगा, इसको भी चाहे, तो आप drag and drop कर सकते हैं, यहां इसको click करिए, यह देखिए, जहां आप खीचना चाहे, इसको खीच सकते हैं, और modify one order, वहां खीच जाएगा, that's it, इतना simple और इतना advance होता है, यह drag and drop trading, इस trading view chart के अंदर, कि आपको मज़ा आ जाता है काम करने का same scenario है, और advance features की मैंने बात करी थी, कि इसके अंदर एक advance features में आपको बताने वाला था, कि advance feature क्या है, एक इसके अंदर और advance feature है, कि आगर आपको कभी भी लग रहा है, कि आपको अपनी position reverse करनी है, कई बार हम trade लेते हैं, थोड़ देर बाद अंदाजा हो जाता है, कि वो हमारा position create करी हुई है, यानि यहां से market उपर जाएगा, तब आपको benefit होगा, और red वाली का मतलब यही है, कि यहां पर आपने कहिने कहीं short करा हुआ है, तो यहां पर देखिए, मैं इसको reverse पे यहां click करता हूँ, देखिए reverse position, यह क्या करेगा, जो आपकी long position है, उसको card देगा, और यहां से short positions create कर देगा, तो यह देखिए, मैंने reverse position करा, अभी reverse बन गई है, अभी red, अब market यहां से नीचे जाएगी, तो इसको benefit होगा, अब आपकी stop loss है, यह sale की चाग आपको buy करने पड़ेंगे, ठीक है ना, तो इस तरीके से दोस्तों सारा काम हो रहा है, उमीद करते drag and drop वालो जो feature से आपको अच्छे से समझ आ गया, अब आपको अगर यह positions आपको काट नहीं है, तो कैसे काटेंगे, तो पहले तो माले दाम यह stop loss हटा लेते हैं, मैंने इसको click करा, yes कर दिया, stop loss हट गया, order हट गया यह, मैंने इसको click करा, यह order हट गया, मैं इस position को काटना जाता हूँ, मैं इसको cross के निशान में click करूँगा, close position, that's it, position बन, all positions are closed, जो भी profit loss है, अब आपका हो गया, तो इतना simple है, इतना easy है, एक एक second के अंदर आपका यह काम हो जाता है, easily, जो आप orders है, वो orders आप यहाँ देख सकते, देखें सारे orders, इस सारे orders की detail आपको यहाँ न cancelled हो गए, और कितने field थे, यह सारी चीज़ आपको यहाँ दिखाई दे रही है, सारी detail आप देख पाएंगे इधर ही, right, तो यह सारी चीज़ आपको on chart ही मिल जाती है, काफी लोग confused हो जाते है, कि यह जो हम order लगा रहे हैं और इसको cancel कर रहे हैं, क्या इसका कोई broker charge लेता है जी नहीं, जो order execute नहीं हुआ, जो trigger नहीं हुआ, उसको कोई charge नहीं होता, आप दिन में 500 order लगा करके cancel कर दीजे, कोई problem नहीं है, लेकिन अगर order execute हो गया, आपने buy order लगाया तो trigger हो गया, buy हो गया, तभी charge कटेंगे, otherwise charge नहीं कटता है, तो उमीद करता हैं दोस्तों, यह fires का drag and draw features आपको अच्छे से समझ में आ गया, अब एक और important question आता है, क्या हम इसको mobile में use कर सकते हैं, जी नहीं, mobile में यह काम नहीं कर रहा है, मैंने खुद try करके देखा है, mobile में अच्छे से काम नहीं कर रहा है, लेकिन अगर आपके पास कोई बड़ी tablet है, अगर आप tablet वगरे use क उसके अंदर ही अच्छे से काम नहीं कर रहा है, एक बड़ी screen चाहिए, फिर fire web आप करके, ब्राउजर में जाकर के login करिएगा, एप से नहीं, ब्राउजर में fire web लिख करके login करिएगा, जैसे कि मैं यहां computer में login करता हूँ, ठीक इसी तरीके से, तो आप इसको use कर पाएंगे और important चीज़ अगर fires में आपको account खुलवाना है, तो उसका link मैंने description और comment box में दे दिया है, आप वहां से जाके account open करा सकते हैं, जो link हमने provide कराया है, अगर उसके थुरूँ आप account खुलवाते हैं, कोई extra charges आपको नहीं लगते, और जो charges fires के हैं, वही charges आपको लगते हैं, और क बाइ दोस्तों